Dimple Kapadia को rajesh khanna ने तब चुना जब उनका स्टारडम आसमान छू रहा था। अंजू महेंद्रू संग टूटे रिश्ते के बाद डिम्पल उनकी ज़िंदगी में आई, लेकिन बॉलीवुड की मुंजी के साथ उनकी दोस्ती से डिम्पल को काफ़ी जलन होती थी। जलन इस हद तक कि एक बार तो Actress ने काका से कह दिया था, उसी से शादी कर लेते। बॉलीवुड में यूं तो कई सारे स्टार्स हैं जिनके प्यार के किस्सों की अलग-अलग कहानियां हैं। एक ज़माने में रेखा संग अमिताभ बच्चन की दोस्ती सुर्खियों में थी। देवानंद साहब के साथ सुरैया का नाम जुड़ा तो दिलीप कुमार के साथ मधुबाला का। लेकिन rajesh khanna बॉलीवुड के पहले सुपरस्टार रहे। अंजू महेंद्रू संग उनके रिलेशनशिप में रहने और फिर अपनी उम्र से 16 साल छोटी dimple kapadia से शादी कर खूब सुर्खियां लूटी। लेकिन क्या आप जानते हैं कि अंजू महेंद्रू नहीं, एक बॉलीवुड हसीना के साथ काका की बॉन्डिंग इतनी ज़बरदस्त थी कि कई बार तो उनकी पत्नी यानी dimple kapadia को भी जलन होने लगती थी। dimple kapadia को rajesh khanna ने तब चुना जब उनका स्टारडम आसमान छू रहा था। अंजू महेंद्रू संग टूटे रिश्ते के बाद डिम्पल उनकी ज़िंदगी में आई, लेकिन बॉलीवुड की मुंजी के साथ उनकी दोस्ती से dimple kapadia काफ़ी हद तक जल भी रही थी और डर भी रही थी। जलन तो इस हद तक थी कि एक बार उन्होंने खुद rajesh khanna यानी अपने पति से कह दिया था कि तो फिर उसी से शादी कर लेते। क्या है ये फिल्मी किस्सा, चलिए आपको बताते हैं। ये Actress और कोई नहीं मुमताज़ थी। फिल्म इंडस्ट्री के लोग कई नामों से इन्हें बुलाते थे। rajesh khanna उन्हें प्यार से मोटी कहते थे, देवानंद उन्हें प्यार से मुंजी बुलाया करते थे और बहुत सारे लोग उन्हें उनके निक नेम मुमू से पुकारा करते थे। rajesh khanna संग उन्होंने कई फिल्मों में काम किया और दोनों की जोड़ी को भी लोगों ने काफ़ी ज़्यादा पसंद किया। प्रेम कहानी, दो रास्ते, आपकी कसम, दुश्मन, रोटी, अपना देश, राजा रानी और बंधन जैसी कई फिल्मों में दोनों एक साथ नजर आए। rajesh khanna और मुमताज़ की दोस्ती बहुत गहरी थी। एक बार तो भीड़ में बिना हिचक के rajesh khanna की जान बचाने चली गई थी मुंजी। लेकिन rajesh khanna और मुमताज़ की इस दोस्ती से dimple kapadia को जलन होती थी। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक जब rajesh khanna का नाम मुमताज़ से जुड़ा तो डिम्पल को पहले तो विश्वास ही नहीं हुआ, लेकिन लगातार आ रही खबरों ने उनके विश्वास को डोला दिया और उनके मन में शक के बीज पनपने लगे।
अब जब rajesh khanna मुमताज के साथ कोई भी फिल्म करते तो dimple kapadia सेट पर बिना इन्फॉर्मेशन पहुंच जाया करती। मुमताज को लेकर डिम्पल गलत सोचने लगी, जिसकी वजह से rajesh khanna से उनका घर में झगड़ा भी होने लगा। फिर 24 साल की उम्र में मुमताज की शादी बिजनेसमैन मयूर माधवानी से तय हो गई। तब जाकर dimple kapadia की जान में जान आई। मुमताज की सगाई में dimple kapadia भी पहुंची थी, लेकिन उन्होंने इस शादी में शिरकत नहीं की। काका अपनी दोस्त की शादी में अकेले पहुंचे थे। dimple kapadia ने अपने एक इंटरव्यू में कहा था कि rajesh khanna के लिए मुमताज ही सही हमसफ़र होती, काका को उन्हीं से शादी करनी चाहिए थी। वहीं मुमताज ने अपने एक इंटरव्यू में कहा था कि rajesh khanna की ज़िंदगी में करीब 10 सालों से एक महिला थी जिनका नाम अंजू महेंद्रू है। हम सभी को यही लगा था कि काका उन्हीं से शादी करेंगे, लेकिन डिम्पल के साथ शादी की बात कहकर उन्होंने एक रोज़ सभी को हैरान कर दिया। आपको बता दें कि शादी के कुछ साल बाद dimple kapadia rajesh khanna से अलग भी रहने लगी थी। हालांकि उसकी वजहों का कभी कोई खुलासा नहीं हुआ। dimple kapadia ने काका की संपत्ति से फूटी कौड़ी तक नहीं ली।